मुझूदा सरकार द्वारा विसेश दर्जा हटाये जाने के बाद उत्तरप्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आधितनात इस पर चर्चा की तैयारी में हैं जिसके लिए उन्होंने अलिगर मुस्लिम इनवर्सिटी एम यू से कुछ चात्रों को चर्चा के लिए बुलाया परंतु देखने वाली बात ये है कि चात्रों ने उनका नियोतार ठुकरा दिया दरसल मुख्यमंत्री योगी अनुचे 370 और अन्य विश्यों पर चर्चा करने की इच्छा जाईर की है परंतु चात्रों ने इस कारेकरम में सामिल होने से मना कर दिया है सुत्रों के मुताबिक पश्चिम यूपी के 3 जीलों के कुछ सिक्षन संस्थानों के स्टूडेंट इस कारेकरम में हिस्सा लेने के लिए सुक्रवार को लखनव पहुच गए कारेकरम संिवार को लखनव में आयोजित किया जाएगा कारिकरम में EMU के अलावा गौतम बुद्ध नगार और गाजियवाद जिले के सिक्षर संस्थानों में पढ़ने वाले कसमेरी चात्रों को सामिल होना था इस बारे में EMU के पबलिक रिलेशन्स विभाग के प्रभारी सहाफे किदवई ने कहा कि इनवर्सिटी परसासन ने चात्रों को इस कारेकरम के बारे में सुचित किया था लेकिन कोई जवाब नहीं मिला किदवई ने सुक्रवार को दा इंडियन एक्स्प्रेस से बाचित के दौरान कहा हमने मंगलवार को चात्रों को इस कारेकरम के बारे में बताया हाला कि कोई इसमें हिस्सा लेने के लिए आगे नहीं आया हम किसी चात्र को कारेकरम में हिस्सा लेने के लिए बाद यह नहीं सुबा 11 बजे CM अवास पर होने वाली चर्चा में हिस्सा लेंगे कस्मीर के अनंतनाग के रहने वाले AMU के PhD चात्र मुबासीर साह ने कहा जम्मू कस्मीर का विसेश दर्जा है जाना CM के अधिकार छेतर में नहीं आता अगर सरकार में से कोई इस मुद्दे पर हमसे चर्चा करना चाता है तो वो या तो प्रधान मंत्री होने चाहिए या ग्रीह मंत्री देखा जाए तो चात्र का कहना भी सही है क्योंकि विसेश दर्जा हैटाय जाने के पीछे ग्रीह मंत्री अमित्सा और प्रधान मंत्री ही जिम्मेदार हैं तो ऐसे हाल में इस विसेश पर चर्चा करने के लिए इन दोनों का उपस्तित होना अनिवार्य हो जाता है खैर अब देखना ये होगा कि क्या योगी सरकार चात्रों की सर्वाईय पर नराजगी जताती है या उनके इन रने का सम्मान करती है परन्तु यहाँ एक बात गौर करने वाली है कि घाटी को लेकर लिये गए फैसले के इतनी दिनों बाद खास तोर पर उत्रपरदेश सरकार इस पर चर्चा क्यू चा रही है नमस्कार नेशनल दस्तक अपनी आर्थिक जरतों के लिए हमेशा से यूटूब एड्स पर निरपर रहा है हमारी काफी वीडियोज को यूटूब की तरफ से डी मोनेटाइज कर दिया जाता है जिसके चलते हमें एड्स ने मिल पाती इसकी वज़ा से हमें आर्थिक समस्याओ का सामना करना पड़ रहा है हमें आपके साथ की सबसे ज़्यादा जरूरत अब है पैट्रियोन एक ऐसा फ्लेटफॉर्म है जिस पर हम और आप बिना रुकावट जुड़ सकते हैं इस प्लेटफॉर्म पर आप हमें सीधा फंड कर सकते हैं जिसका मतलब हुआ कि हम अजादी से पत्रिकारता कर पाएंगे आप से सीधे फंडिंग पाने का यह भी मतलब हुआ कि हम नैतिक रूप से आपके अधीन हो जाएंगे और आपकी अवाज को और बुलंद कर पाएंगे आप पैट्रियोन पर मातर दो डॉलर करीब 140 रुपर परतिमा से हमारी सहायता कर सकते हैं पैट्रियोन क्रेटिट कार और डेविट कार दोनों ही सपोर्ट करता है हाँ जरूर रही है कि पैट्रियोन के लिए आपके कार्ड पर इंटरनेशनल ट्रांजेक्शन इलाउड होने चाहिए अगर आपके कार्ड पर इंटरनेशनल ट्रांजेक्शन चालू नहीं है तो आप अपने बैंक से संपर करके इसको असानी से चालू करवा सकते हैं पैट्रियोन पेज का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है पैट्रियोन दस्ता को बचाने के लिए बहुत जरूरी है कि हर ख़बर को शेयर करें लाइक करें कमेंट जरूर करें